anamayam के सभी दर्शकों को सादर प्रणाम। पिछले कुछ समय से बातचीत का सिर्फ एक ही विषय है, covid 19। इसी के बारे में सोचते हैं, इसी से बात शुरू होती है, इसी से बात खत्म हो जाती है। अखबार, radio, TV, mobile, social media, electronic media सब covid 19 की बातों से और किस्सों से ही भरे पड़े हैं। इवन फ़ोन कॉल्स में भी प्री रिकॉर्डेड मैसेजेस बजते रहते हैं कि क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए। covid 19 की इन्फोडेमिक इस तरह से फैल गई है कि सांस लेना ही दूभर हो गया है। पहले ही बता चुका हूं कि covid 19 की इन्फोडेमिक का सीधा और तुरंत प्रभाव हमारी दिमागी सेहत पर पड़ेगा और वैसा ही हो रहा है। WhatsApp universities, print media, electronic media, social media इस तरह का एक नेगेटिविटी का मकड़ जाल बना लिया है। लोग चाहकर भी बाहर नहीं निकल पा रहे हैं और किम कर्तव्य विमूढ़ की स्थिति में आ गए हैं। ऊपर से नई नई मुसीबतें, दवाइयों की कालाबाजारी, दवाइयों की कमी, लॉकडाउन और एक नई चीज़ और आ गई है, ब्लैक फंगस। आप कहेंगे कि सारी चीज़ें तो हमें पता ही है, लेकिन पता तो सब कुछ है, जितनी जानकारी चाहिए उतनी जानकारी तो है, लेकिन फिर भी आप इतनी जानकारियाँ लेने के पीछे क्यों भाग रहे हैं? मैं आपसे पूछता हूँ कि क्या इससे पहले कभी कोई पेंडेमिक नहीं आई, कि मानवता के ऊपर किसी तरह का नेचुरल कैलेमिटी नहीं आई, कि कभी आपने लोगों की डेथ देखने के ऊपर तो आ, फोकस किया है, लेकिन जो 90% घर पे बैठे-बैठे ठीक हो रहे हैं, क्या उसके बारे में कभी सोचा? यानी कि पॉजिटिविटी के ऊपर नेगेटिविटी किस तरह से हावी हो चुकी है, यह आज के माहौल में सीधा-सीधा दिखाई दे रहा है। इतनी नेचुरल कैलेमिटीज़ ह्यूमैनिटी के ऊपर आई हैं, उसके बावजूद भी ह्यूमैनिटी उससे बाहर निकली है और बाहर निकलकर आज तक मानवता कायम है। यह सब हमारे पूर्वजों की पॉजिटिविटी का ही फल है। नेगेटिव विचार आना और सिचुएशन का डर, ये तो एक नेचुरल ह्यूमन इमोशंस हैं, ये तो आएंगे ही, बिना नेगेटिविटी के आप कोई अच्छा काम कर ही नहीं सकते हैं। लेकिन अब सबसे बड़ा मुद्दा ये उठता है कि हम इस डर की स्थिति से बाहर कैसे आएंगे, हम इस नेगेटिविटी से बाहर कैसे निकलेंगे। कि जब आप एक ग्लास में पानी डालते हैं तो पानी जैसे डलता जाएगा ग्लास भरता जाएगा और ग्लास भरने के बाद वो पानी ओवरफ्लो होना शुरू कर देगा। हमें इस ओवरफ्लोनेस को ही रोकना है कि हमारे जो इमोशंस हैं वो इस तरह से बिखर कर हमारे शरीर को, हमारे मन को ख़राब ना कर दें। हमें उस भरे हुए ग्लास को ओवरफ्लो होने से पहले खाली करना है। खाली करने के लिए हमें क्या करना होगा? तीन तरह की हमारे पास टेक्निक्स हैं। पहला, फैमिली। फैमिली के साथ आप बात कीजिए, फैमिली को बताइए, अपने इमोशंस को share कीजिए। Sharing of emotions is caring of emotions.
यानी कि हमारे अंदर जिस भी डर का, नेगेटिविटी का वास हो रहा है, हमें घर के किसी भी मेंबर से हमें ये डिस्कस करना चाहिए और उससे बात करनी चाहिए कि मैं अब इस सिचुएशन में हूँ, मैं इसमें से बाहर कैसे निकलूँ। आप मान के चलिए यदि आप इस चीज़ को share नहीं करेंगे तो आप बड़ा नुकसान उठा सकते हैं। और परिवार एक ऐसी चीज़ है जो हमको सबको इकट्ठा लेके वहाँ से बाहर निकालने की कोशिश करता है। दूसरा, आदमी की तीन तरह की लाइफ होती है, पर्सनल लाइफ, सोशल लाइफ और ऑक्यूपेशनल लाइफ। हम ऑक्यूपेशनल लाइफ में ही फंसे पड़े हैं, बाकी दो चीज़ें हम ज़्यादातर छोड़ते चले जा रहे हैं। सोशल लाइफ, सोशल डिस्टेंसिंग की वजह से सोशल लाइफ बिल्कुल ही स्पॉइल होनी शुरू हो गई है। मिलना जुलना नहीं तो कम से कम व्हाट्सएप कॉल तो कर सकते हैं। अपने जो आपके जो खास लोग हैं, आपके जो जानने वाले हैं, उनसे वीडियो कॉल कीजिए, उनसे बात कीजिए, उनसे बातें share कीजिए। फिर सबसे बड़ी बात पर्सनल लाइफ। पर्सनल लाइफ में हर कोई किसी न किसी फील्ड में माहिर होता है, कोई क्रिकेट में माहिर है, कोई आर्ट एंड क्राफ्ट में है, कोई किसी तरह की कुकरी में माहिर है। आप ये सब काम कीजिए, सबको आप समय दीजिए। अब उनसे पूछे कि आप इस चीज़ में माहिर, आप ये काम क्यों नहीं करते? कहते हैं कि ये मुझे तो समय ही नहीं मिलता है। सर, समय कभी किसी को नहीं मिलता है, समय तो पीछे दौड़ के पकड़ना पड़ता है, समय निकालना पड़ता है। ये जो एक्सक्यूज है कि मुझे समय नहीं मिलता है, इस एक्सक्यूज को छोड़ना पड़ेगा और समय निकालना ही पड़ेगा। तीसरा और सबसे बड़ा, योग, प्राणायाम, Meditation. योग को, प्राणायाम को समय दीजिए, Meditation कीजिए। Meditation करने के लिए दो मिनट के लिए आप आंख बंद करके शांति से बैठ जाएं। जिस तरह हनुमान जी को अपना बल याद नहीं रहता था, उनको बल याद दिलाया जाता था, और जब उनको बल याद दिलाया गया तो एक ही छलांग में समंदर को लांघ कर लंका पहुंच गए थे। तो अपने खुद के जामवंत भी आप हैं, अपने खुद के हनुमान भी आप हैं। दो मिनट के लिए शांति से बैठिए, बैठ के अपने आप से बात कीजिए और कहिए, yes I can do it, I am the best, no matter what is the situation, I can do it. W H O के पहले director general doctor Brock Chisholm, उन्होंने एक बड़ी ही सटीक बात कही है, without mental health there can be no true physical health. एक बड़ी ही फेमस किताब रही है बॉडी कीप्स द स्कोर। उस किताब के हिसाब से शरीर की ज़्यादातर बीमारियां, डायबिटीज़, हार्ट, इवन कैंसर, इनका सबसे बड़ा कारण हमारा दिमागी असंतुलन होता है। इन बीमारियों को साइकोसोमेटिक बीमारियां कहा जाता है। ये हमारी सोच से पैदा होती हैं। आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि हमारी फिजिकल Health सिर्फ हमारे दिमाग की नेगेटिविटी से किस तरह से अफेक्ट हो सकती है। अब कहेंगे जी टेस्ट चली गई, स्मेल चली गई, देखिए मैं कितना परेशान हो रहा हूँ। स्मेल चली गई, आप इनर साइड को स्मेल कीजिए। आपके पास कुछ समय है कि आप अपने आप को अंदर से स्मेल करके देखिए कि आपने अभी तक क्या-क्या अच्छाइयाँ की हैं, उस स्मेल को साइट करने की कोशिश कीजिए। टेस्ट चला गया है, टेस्ट की वजह से जो चीज़ें आप नहीं खा पाते थे उन चीज़ों को खाना शुरू कीजिए। आपके शरीर के अंदर एक अलग ही स्फूर्ति आएगी। घिया नहीं खाते थे घिया खाइए, तोरी नहीं खाते थे तोरी खाइए, खिचड़ी नहीं खाते थे खिचड़ी खाइए। अच्छी बात है, टेस्ट स्मेल चली गई है तो। यानी कि उन नेगेटिविटीज़ पर आप पॉजिटिविटीज़ को हावी करके देखिए तो आपका दिमाग और आपका फिजिकल Health दोनों का ही कल्याण होगा। आप ये सोच के देखिए कि आप ही इस महामारी से जूझ रहे हैं, सारी दुनिया ही तो इसका सामना कर रही है, आप अकेले ही नहीं हैं इस भयावह तूफान में, और भी तो योद्धा डटे हुए हैं इस जंग के मैदान में। बार बार एक बात को बोलने से, बार बार एक बात को याद करने से वो चीज़ हमारे दिमाग के अंदर स्टोर हो जाती है। तो क्यों ना हम पॉजिटिव बातें सोचें, क्यों ना हम अच्छा सोचें, क्यों ना हम अच्छा करें, तो इससे हमारी बॉडी, हमारे दिमाग का फ़ायदा ही होगा और नेगेटिव सोचेंगे तो नुकसान होगा। देखिए, मुझे एक बहुत ही अच्छी कहानी याद आ रही है जिसमें एक मेंढक कहता है कि मुझे तो पेड़ के ऊपर चढ़ना है। लोग बड़ा हंसने लग गए कि नहीं नहीं यार, मेंढक पेड़ पे कैसे चढ़ सकता है। और वो मेंढक कोशिश की उसने चढ़ने की और फाइनली वो पेड़ पर चढ़ गया। तो जो लोग उसे दुत्कार रहे थे उन लोगों की तरफ देखकर और वो मेंढक मुस्कुराने लग गया। मेंढक बहरा था। मेंढक ने उन लोगों को thank you किया क्योंकि उसने सोचा कि ये लोग तुझे एनकरेज कर रहे हैं पेड़ पर चढ़ने के लिए। तो जो नेगेटिविटीज़ हैं उनको मत सुनिए, मेंढक की तरह बहरे हो जाइए, सिर्फ उस चीज़ को सोचिए, उस चीज़ को देखिए जहां आप पहुंचना चाहते हैं, जिस लक्ष्य को आप प्राप्त करना चाहते हैं। आज के दौर में लोग अपने आप को परफेक्ट बनाने में जुट गए हैं। एक होड़ सी मच गई है कि हमें बार बार हाथ धोना है, हर चीज़ को, सब्जी को, खाने को, आटे को, हर चीज़ को सैनिटाइज करना है। यहाँ तक कि हाथ धोते हुए हम ट्रैप को भी धोना शुरू कर देते हैं। लोग पहले ही ओसीडी से सफ़र कर रहे हैं, ऑब्सेसिव कंपल्सिव डिजीज़। जो लोग इस बीमारी से पीड़ित हैं वो और भी ज़्यादा एग्रेसिव हो गए हैं और जो हेल्दी और जिनका दिमाग अच्छे से काम कर रहा था वो इस बीमारी के चंगुल में फंसते चले जा रहे हैं। तो परफेक्ट बनने की कोशिश मत कीजिए। एक फ्रेंच राइटर वोल्टेयर ने कहा है कि best is the enemy of good, means you can ruin a good thing being over ambiguous. इसलिए मैं कहता हूं कि sometimes good is better than the best. मैं ये नहीं कहता कि आप सब कुछ अनसुना और अनदेखा कर दें, क्योंकि कबूतर के आंख बंद करने से बिल्ली चली नहीं जाती है। लेकिन मैं इतना ज़रूर कहता हूं कि आप जागरूक बनिए, अराजक मत बनिए। Be aware, not an anarchy. Be focused and believe in yourself. अपने आप में विश्वास रखिए, दुनिया की बातें मत सुनिए, कान बंद कर लीजिए, अपने मन के अंदर झांक के देखिए आपका मन क्या कह रहा है। उस पॉजिटिविटी को नेगेटिविटी के ऊपर लेके आइए, overcome कीजिए। माना कि ये अंधेरा घना है, पर दीप जलाना कहाँ मना है। गमों से लबरेज भी है तो मुस्कुराना कहाँ मना है। योगासन, प्राणायाम और meditation का रेगुलर अभ्यास कीजिए। यदि आप कोविड से जूझ रहे हैं तो लेट कर या बैठ कर आप प्राणायाम कर सकते हैं, meditation कर सकते हैं। देखिएगा आप कितनी जल्दी स्वस्थ हो जाएंगे और तन और मन को कितनी स्फूर्ति मिलेगी, कितना आनंद मिलेगा। योग अभ्यास आपकी बॉडी को, आपके mind को सपोर्ट देगा आपको इन सब चीज़ों से overcome करने के लिए। आप ट्राई करके देखिए। मैंने वीडियोस में पहले बताया, डायफ्रामेटिक ब्रीदिंग कीजिए, परशुराम प्राणायाम कीजिए, अनुलोम विलोम कीजिए। यदि आप स्वस्थ हैं तो प्राणिक बंध का एक बार आप अभ्यास करके देखिए, आपको खुद पता चलेगा कि आप किस तरह से इन सब चीज़ों को overcome कर सकते हैं। आशा है जल्द ही इस महामारी से हम बाहर आएंगे और अपने रूटीन की कार्य करना शुरू करेंगे। आप अपने दिमागी संतुलन को, अपने शरीर को बिल्कुल स्वस्थ रखेंगे। आने वाली वीडियोस में आपसे फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए सादर प्रणाम, आरोग्यवान भवतु।